Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग bpsc school teacher 3.0 के लिए भारतीय इतिहास में जो हमारा चैप्टर है प्रागैतिहासिक काल, उसके बारे में पढ़ेंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। चलिए देखते हैं यहाँ पे पहला क्वेश्चन पूछा गया है। अब यहाँ पे पहला क्वेश्चन पूछा गया है, प्राचीन पुरातात्विक स्थल कालीबंगन किस राज्य में है? तो कालीबंगन जो है यह राजस्थान में, कहाँ पे है? यह राजस्थान में स्थित है। अब देखो यहाँ पे इसमें कुछ फैक्ट बताए गए हैं, जैसे कि कालीबंगा प्राचीन पुरातात्विक स्थल राजस्थान के हनुमानगढ़, जिसको पहले श्री गंगानगर कहा जाता था, जिले में स्थित है। सर्वप्रथम उन्नीस सौ इक्यावन से बावन ईस्वी में अमलानंद घोष ने इसकी खोज की थी। इस स्थल का जो है उत्खनन कार्य उन्नीस सौ उनसठ से बीबी लाल एवं बालकृष्ण थापर ने प्रारंभ किया। यहाँ से यज्ञ वेदी और जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं। अब देखो यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन तो ये जो काली बंगा होता है इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है काले रंग की चूड़ियाँ। क्या मतलब होता है? काली बंगा का मतलब होता है काले रंग की चूड़ियाँ। और सर्वप्रथम इसकी खोज की थी अमलानंद घोष ने उन्नीस सौ इक्यावन बावन में। उसके बाद उन्नीस सौ उनसठ से साठ के दौरान में फिर बीबी लाल और बालकृष्ण थापर ने क्या किया, इसकी खोज प्रारंभ किया। और यहाँ से क्या क्या चीज़ें मिली, यज्ञ की वेदी मिली है और जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखने हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, प्रथम मानव जीवाश्म भारत की किस नदी घाटी से प्राप्त हुआ था? प्रथम जो मानव जीवाश्म है यह भारत की किस नदी घाटी से प्राप्त हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा नर्मदा घाटी से। किससे प्राप्त हुआ था? नर्मदा घाटी से। अब देखो यहाँ पे बताया गया है कि जो भारत का प्रथम मानव जीवाश्म नर्मदा नदी घाटी से प्राप्त हुआ है, उन्नीस सौ बयासी में अरुण सोनकिया ने होशंगाबाद जिले के नर्मदा घाटी के हथनोरा स्थल से मानव कपाल तथा हाथियों का जीवाश्म प्राप्त किया। हथनोरा से प्राप्त जीवाश्म भारत में प्राप्त प्रथम मानव जीवाश्म है। अब देखो यहाँ पे अगर ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि जो है प्रथम मानव जीवाश्म कहाँ पे मिला? तो इसका आंसर हो जाएगा नर्मदा नदी घाटी में मिला। और अगर ये पूछ लिया जाए कि कब मिला था तो उन्नीस सौ बयासी में जब अरुण सोनकिया ने क्या कि इसकी थोड़ा खोज की थी, होशंगाबाद जिले के नर्मदा घाटी में यह हथनोरा स्थल से प्राप्त हुआ था। कहाँ से प्राप्त हुआ था? हथनोरा स्थल से प्राप्त हुआ था। और यहीं से मानव कपाल तथा हाथियों का जीवाश्म भी प्राप्त हुआ है। उस, उसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन पूछा गया है, भारत की प्राचीनतम संस्कृति कौन सी है? भारत की जो सबसे प्राचीनतम संस्कृति है उसे कहा जाता है पूरा पाषाणिक संस्कृति। क्या कहते हैं इसको? पूरा पाषाणिक संस्कृति। अब देखो यहाँ पे बताया गया है पूरा पाषाण काल आधुनिक काल से ढाई लाख ईस्वी पूर्व से दस हजार ईस्वी पूर्व तक माना जाता है। यह हैंड एक्स, क्लीवर और स्क्रैपर आदि विशिष्ट उपकरणों पर आधारित संस्कृति थी। मध्य पाषाण काल में पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं। नव पाषाण युग में मेहरगढ़ में कृषि के साक्ष्य मिले हैं और नव पाषाण युगीन स्थल मेहरगढ़ और बुर्जहोम है। भारत की प्राचीनतम संस्कृति पूरा पाषाणिक संस्कृति को माना जाता है। अब देखो यहाँ पे एक जो क्वेश्चन दिया गया है कि जो कृषि के साक्ष्य सर्वप्रथम कहाँ से मिले थे, तो यह मिले थे मेहरगढ़ से। और ये क्वेश्चन न जाने कितने बार पूछा गया पेपर में। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य कब मिले थे, तो ये मिले थे मध्य पाषाण काल में। कब मिले थे? मध्य पाषाण काल में मिले थे। तो ये सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं। अब यहाँ पे चौथा क्वेश्चन पूछा गया है, भारत में विश्वविख्यात शैल चित्रकला स्थल कहाँ स्थित है? तो यह जो स्थल है यह स्थित है भीमबेटका में। कहाँ पे? भीमबेटका में। अब देखो यहाँ पे भीमबेटका के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट दिए गए हैं, जैसे कि यह भारत के मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित एक पूरा पाषाणिक आवासीय पुरास्थल है। यह आदि मानव द्वारा बनाए गए शैल चित्रों और शैलाश्रयों के लिए प्रसिद्ध है। ये चित्र भारतीय उपमहाद्वीप में मानव जीवन के प्राचीनतम चिन्ह हैं और भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण भोपाल मंडल ने अगस्त 1900 में राष्ट्रीय महत्व का स्थल घोषित किया इसको। इसके बाद जुलाई 2003 में यूनेस्को ने इसे विश्व धरोहर स्थल घोषित किया और इस स्थल की खोज उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में वी एस वाकणकर ने की थी। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर पूछ लिया जाए कि जो है भीमबेटका की खोज किसने की, तब आंसर हो जाएगा वी एस वाकणकर ने। और कब की गई थी, तो उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन ईस्वी में की गई। और ये कहाँ पे स्थित है, तो मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है। कहाँ पे स्थित है? मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है। यूनेस्को ने विश्व धरोहर की सूची में कब शामिल किया, तो उन 2003 में शामिल किया।
और भोपाल मंडल ने कब इसको राष्ट्रीय महत्व का स्थल घोषित किया था? तो 1990 में घोषित किया था। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, प्रथम मनके का निर्माण का प्रमाण किस स्थल से प्राप्त होता है? प्रथम जो प्रमाण प्राप्त होता है मनके के निर्माण का, यह मिलता है पाटने से। कहाँ से मिलता है? यह पाटने से मिलता है। अब देखो यहाँ पे बताया गया है, महाराष्ट्र के पाटणे अथवा पाटने, मेहता खेड़ी और राजस्थान के चंदेसाल और मध्य प्रदेश के रामनगर राज्य से प्राप्त शुतुरमुर्ग के अंडों पर की गई चित्रकारी से इसकी पुष्टि होती है। शुतुरमुर्ग के अंडों पर की गई चित्रकारी सर्वप्रथम 1860 में यूपी के बांदा ज़िले से मिली, परंतु प्राचीनतम मानव निर्मित चित्रांकन पाटने से ही प्राप्त हुआ। इसका केंद्र पाटने एवं भीमबेटका दोनों था, परंतु सर्वप्रथम मनके का निर्माण पाटने में हुई। तो ये पॉइंट आपको याद रखने हैं। सर्वप्रथम कहाँ पे हुई थी? मनके का निर्माण पाटने में हुई थी। और शुतुरमुर्ग के जो है अंडे पर की गई चित्रकारी, इसकी पुष्टि होती है और यह शुरुआत कहाँ से हुई थी? 1860 में यूपी के बांदा ज़िले से हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, चिरांदपुरा स्थल पर किस प्राचीनतम संस्कृति के अवशेष मिले हैं? तो चिरांदपुरा स्थल में जो अवशेष मिले हैं वह नवपाषाणिक संस्कृति के। किसके हैं? नवपाषाणिक संस्कृति के हैं। अब देखो यहाँ पे बताया गया है, बिहार के सारण जिले में चिरांद ग्राम नामक एक छोटी बस्ती के निकट नवपाषाणिक अवशेष प्राप्त हुए हैं और उन्नीस सौ बासठ तिरसठ में प्रोफेसर बी के सिन्हा द्वारा इस स्थल का उत्खनन कराया गया था। उत्खनन में पाँच प्रकार की संस्कृतियों के अवशेष मिले हैं। यहाँ मानव घास फूस के घरों में रहते थे, चावल की खेती के भी प्रमाण यहाँ मिले हैं और नवपाषाण काल में ही कृषि कर्म का प्रादुर्भाव हुआ। अब यहाँ पे देखो, अगर पूछ लिया जाए कि चिरांद से जो है क्या क्या चीज़ें मिली हैं, तो ये चावल की खेती के प्रमाण मिले हैं और यहाँ पे जो मनुष्य रहते थे वो रहते थे घास फूस के घरों में। और यह प्रमाण कहाँ से मिला है? यह चिरांद से मिला है। और कहाँ भी पड़ता है? तो सारण जिले में पड़ता है। और इसकी खोज किसने की थी? प्रोफेसर बी के सिन्हा ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, जिस काल में कृषि कर्म का प्रादुर्भाव हुआ वह कहलाता है। अभी देखो यहाँ पे पढ़ा हम लोगों ने, नवपाषाण काल में ही कृषि कर्म का प्रादुर्भाव हुआ था। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा नवपाषाण काल।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, दमदमापुरा स्थल किस प्रदेश में स्थित है? दमदमापुरा स्थल जो है वह स्थित है उत्तर प्रदेश में। कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में स्थित है। अब देखो यहाँ पे बताया गया है, उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले में स्थित महदहापुरा स्थल से पाँच किलोमीटर उत्तर पश्चिम की ओर दमदमा पट्टी तहसील पूरा स्थल है और तहसील क्या इसकी पट्टी तहसील है। उन्नीस सौ बयासी सत्तासी ईस्वी तक यहाँ उत्खनन कार्य किया गया। यहाँ से ब्लेड, फलक, ब्यूरिन जिसको तक्षणी भी कहा जाता है, आदि बहुत से लघु पाषाण उपकरण प्राप्त हुए हैं। यहाँ से हड्डी तथा सींग के उपकरण एवं आभूषण भी मिले हैं। इनके साथ इकतालीस मानव समाधान तथा कुछ गर्त चूल्हे भी प्रकाश में आए हैं। विभिन्न पशुओं जैसे भेड़, बकरी, गाय, बैल, भैंस, हाथी, गैंडा, सुअर आदि की हड्डियाँ प्राप्त हुई हैं। कुछ पक्षियों, मछलियों, कछुए आदि की हड्डियाँ भी यहाँ से मिली हुई हैं। उसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, भारत में पशुपालन एवं कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। पशुपालन एवं कृषि के जो प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं वह प्राप्त हुए मेहरगढ़ से। कहाँ से? मेहरगढ़ से। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसको कैल्कोलिथिक युग भी कहा जाता है? कैल्कोलिथिक युग किसे कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ताम्र पाषाण युग को। किसको? ताम्र पाषाण युग को जो है कैल्कोलिथिक युग के भी नाम से जाना जाता है।